तो फाइनली SSC MTS 2023 की आंसर की जारी कर दी गई और आंसर की आने के बाद जो नंबर्स आ रहे हैं, आंसर की में आप लोगों ने नंबर चेक किए कि आप लोगों के रॉ मार्क्स कितने क्या आ रहे हैं और जो कमेंट्स दिख रहे हैं उस अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ कि क्या हो सकता है सेफ स्कोर, ठीक है, कितने नंबर पर आप लोगों के सिलेक्शन के चांस है। सभी कैटेगरीज को जो है मैं बात करूँगा सभी कैटेगरी के लिए, ठीक है। रिजल्ट की डेट के बारे में बात करेंगे कि आप लोगों का रिजल्ट जो है कब जारी हो रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट वीडियो है। और कुछ लोग बोल रहे थे कि नॉर्मलाइजेशन नंबर स्कोर कार्ड कैसे चेक करना है उसके बारे में भी बता दीजिए, ठीक है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, कट ऑफ के बारे में, है ना, सेफ स्कोर के बारे में, दूसरा रिजल्ट डेट के बारे में और तीसरा आप लोगों के स्कोर कार्ड के बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से आप यहाँ पर चेकआउट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए स्कोर कार्ड जो आप लोगों के नॉर्मलाइजेशन नंबर है वो कैसे आप चेकआउट कर पाएंगे वो मैं यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर आपको गूगल में आ जाना है, एक वेबसाइट आपको सर्च करनी है हरियाणा जॉब्स, ठीक है, हरियाणा जॉब्स करके एक वेबसाइट सर्च करनी है। यहाँ पर इस वेबसाइट पे आप लोगों को आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को जो है यहीं पे आप लोगों को जो है आंसर की का जो लिंक है वो मिल जाएगा। SSC MTS जो है स्कोर कार्ड करके यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, वो यहाँ से आप जो है देख पाएंगे। एक यहाँ पर आप लोगों को ये लिंक मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है, है ना। और यहाँ पर आपको जो है सीधे जो है लिंक स्कोर कार्ड का दिया हुआ है, देख पा रहे होगे। नीचे आप आ जाएंगे, देखिए यहाँ पर, और यहाँ पर आप लोगों को स्कोर कार्ड करके दिया हुआ है, देख पा रहे होगे। ये स्कोर कार्ड पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है और यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पे अपना जो आपकी आंसर की है उसका URL यहाँ पर आपको पेस्ट करना है, ठीक है, यहाँ पे। और फिर यहाँ पर अपने एग्ज़ाम सिलेक्ट करनी है कि SSC MTS, यहाँ पर देख पा रहे हो पहले ही नंबर पे दिया SSC MTS हवलदार 2022 टीयर 1, इस पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद फिर ये जो व्यू स्कोर कार्ड दिया उस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आंसर की का जो URL है डाल दिया है और यहाँ पर आप व्यू स्कोर कार्ड पर क्लिक कर सकते करेंगे तो यहाँ पर आपकी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपका ये जो अपडेट है वो आ जाएगा, यहाँ से आप स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये आप लोगों के जो है दो जो ऑप्शंस है, ठीक है, आपका मैथ्स और रीजनिंग, ठीक है। इसमें आप देख लीजिए कितने क्या आपने किया, इसको छोड़ दीजिएगा। आपका जो परसेंटेज बनता है वो बनता है जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश में, ठीक है। तो इसमें आप लोगों ने जो है कितने क्या किए हैं ये इंपॉर्टेंस रखता है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख पाएंगे आपकी रैंक क्या बन रही है, ठीक है, ऑल ओवर इसमें, और यहाँ पर आपके नंबर कितने क्या यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आप जो है यहाँ से देख पाएंगे कितना क्या यहाँ पर जो है आप लोगों का स्कोर बन रहा है। इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कट ऑफ की कि क्या कट ऑफ रह सकती है।
देखिए ये चीज़ें आप लोगों को पता होगी कि यहाँ पर दो सेशन जो है रखे गए थे। पहले में आप लोगों का जो है ये सिर्फ सेशन जो वन है वो क्वालिफाइंग था, ठीक है, जो कि 120 नंबर का था, ठीक है। इसमें आप लोगों ने कितने नंबर लाया ये इंपॉर्टेंट नहीं है। सेशन टू इम्पॉर्टेंट है। सेशन टू इम्पॉर्टेंट कैसे है, देखिए इसमें आप लोगों के 25 क्वेश्चन थे, इसमें भी 25 क्वेश्चन थे, नंबर थे 75, यानी एक नंबर, सॉरी एक क्वेश्चन तीन नंबर का यहाँ पर दिया गया था। 150 में ही आप लोगों की कट ऑफ बनेगी और ये 50 क्वेश्चन जो आए थे, ठीक है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि 150 में ही आप लोगों की कट ऑफ बनेगी, है ना। ये इसको इस नंबर से आप लोगों को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इससे कुछ आप लोगों को फ़र्क नहीं पड़ने वाला है और इससे ना कट ऑफ में जो है कुछ भी यहाँ पर नहीं ऐड किया जाएगा। सिर्फ ये वाले जो नंबर है इसी में आप लोगों की कट ऑफ बनेगी। 150 में, 150 में कितने नंबर आपके हैं तो आप सेफ है, आपका रिजल्ट हो सकता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ सारी कैटेगरीज में जनरल कैटेगरी की, ठीक है। जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, जिस तरीके से जो कमेंट्स आए हैं उस अकॉर्डिंग जो मैक्सिमम जो नंबर आ रहे हैं वो किस आ, अंडर में आ रहे हैं, ठीक है, कितने अंदर में जो है आप लोगों के आ रहे हैं, किस किस बीच में। तो देखिए जनरल कैटेगरी से अगर आप हैं तो आप लोगों के लिए 112 से लेके 117, ठीक है, 112 से लेके 117 अभी रॉ मार्क्स अगर आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ है, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी, ठीक है, ओबीसी आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा आप कितने नंबर है, ताकि मैं पॉसिबल हो सकूँ सभी का रिप्लाई कर सकूँ, ठीक है, आपका होगा या नहीं होगा, ठीक है। ओबीसी की अगर हम बात करते हैं तो ये आप लोगों का जो है 107 से लेके 113, ठीक है, 107 से लेके 113 के बीच आपको देखने को मिलेगी ओबीसी की कट ऑफ, ठीक है। एसटी की बात करते हैं, एसटी कैटेगरी में अगर हम बात करें तो 85 से लेके अगर आपके 90 के बीच नंबर है तो यहाँ बिल्कुल सेफ है आप, ठीक है। एससी में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को 95 से लेके 100 नंबर अगर आपके अभी रॉ मार्क्स में आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ है। ईडब्ल्यूएस, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 103 से लेके 106 के बीच ये कट ऑफ देखने को मिल सकती है। ये आप लोगों का कट ऑफ रहने वाला है कि अगर आप इतनी कैटेगरी, इस कैटेगरी में इतने नंबर लेके आ रहे हैं तो बिल्कुल आप लोगों का सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा फाइनल के लिए, ठीक है। अब बात आती है रिजल्ट की कि रिजल्ट आप लोगों का जो है कब तक जारी हो जाएगा। तो देखिए जैसे कि जून के अंतिम सप्ताह में जो है आपके आंसर की का अपडेट था, ठीक है, वो आंसर की आप लोगों के समय पे आ गई और जो रिजल्ट का अपडेट है वो जुलाई फर्स्ट वीक, ठीक है, जुलाई, जुलाई फर्स्ट वीक में आप लोगों का रिजल्ट का अपडेट है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आप लोगों का आठ, ठीक है, आठ आठ जुलाई के पहले पहले आप लोगों को रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नई वैकेंसी आ रही है उसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। ये आप लोगों की तीस तारीख को वैकेंसी जो है डल जाएगी, है ना। ये पूरा अपडेट था, तो उम्मीद है सारी चीज़ें समझ में आई होगी, कितने क्या नंबर आप लोगों के लिए सेफ है, ठीक है, कब तक आप लोगों का रिजल्ट आ रहा है, नॉर्मलाइजेशन नंबर कैसे देखना है, ठीक है। तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।